Good morning dear students, आज चसी छेमी जमाद्दा अध्याए दो components of food यानी की पोजन दे तत करांगे पिछले अध्याए विच तुसी पोजन बारे जान चुके हो अते नाल ही तुसी पढ़या कि सानू पोध्यां दे केडे पागां तो पोजन प्राप्त हुंदा है इस चैप्टर विच इस अध्याए विच असी पढ़ांगे पोशक तत्ता बारे जा पिर आपा जानांगे संतुलित पोजन की हुंदा है नाल दे नाल असी त्रोटी रोगां दीवी जानकारी लवांगे चलो बच्यों आओ ते शुरू करिये पढ़ना अपना चैप्टर कंपोनेंट्स ओफ फूड पोजन दे तत्त सब तो पहले असी जानांगे की what do different food items contain की सारे पोजन पदार्था विच्च वखरे वखरे पदार्थ हुंदे हन बेटा मन लो असी कोई डिश खान दे हां ठीक है कोई भी असी डिश खानने हां ओ किसी चीज दी बनी है जा ओ चीज सानू plant तो मिल दी है जा सानू animal तो मिल दी है यानी जा सानू पौद्या तो मिल दी है जा सानू जन्टूआ तो मिल दी है और ओ उस डिश विच जेडी भी कच्छी समगरी है जा जो भी आइश है ओ पोशक तत अखवन दे हन मैं हुन इस दी परिवाशा बारे तानू दसना चानी हाँ निउट्रेंट्स यानी की पोशक तत पोशक तत साधे शरीर लही बहुत जरूरी है बेटा क्यों जरूरी है आओ दी परिवाशा नू जानी है यानी की ओ तत जो साधे शरीर दे वादे लही बहुत जरूरी हन अते नाल दे नाल ओ साधे शरीर नू उर्जा परदान करते हन पोशक तत काफी तरह दे है इमें बहुत अच्छा चार्ट और डिगर के बनाया है पहले नमबर दे अपा गल करांगे कार्बो हाइडरेट्स दी जिसनू अपा निशाष्टा कहने है फिर अपा प्रोटीन्स दी फैट्स दी जिसनू अपा चर्दी कहने है विटामेंस दी, मिनरल दी जिननू आपा मिनरल्स नू आपा कहने है खनी जलून डाइटरी फाइबर्स जिनना नू आपा कहने है मोटा अहार अतेप वोटर या पानी जेडा पोजन तुसी पकांदे हो या कच्चा पोजन that contains one or more of these nutrients ओनाच इक तो वद पोशक तत मजूद हुंदा है हुन असी जानांगे की की सारे पोजन पदार्था विच ए सारे पोशक तत उपलब्धान यानी do all food contains all the nutrients एना दे test नू प्रेजन्स कर लई आपा कुछ simple method यूज करांगे उनना methods लई जा उनना तरीक्या लई साड़ा लुडिंदा समान है iodine, copper sulfate, caustic soda, test tubes, dropper, raw material for testing raw material यानी कच्ची समगरी केड़ी है testing लई कच्ची समगरी जेड़ी सानू चाही दी है ओ है potato, आलू, rice यानी चावल, sugar cubes, चीनी दे कुछ cubes, oil, तेल, filter paper, ते nuts इनना कारिया लुडिंदा समान दे नाल असी वक्रिया वक्रिया किरियावा करांगे तो इक कर दे हाँ अपनी पहली किरिया जेड़ी की है activity test for starch यानी starch दा test करन दी activity starch बिटा basically निशाष्टा है उन साड़े जेड़े पोजन पदार्थ है उनना विच carbohydrates दी होंद है carbohydrates कई तरह दे हुन्दे हन साड़े पोजन विच ले मुख carbohydrates शक्कर अते निशाष्टा दे रूप विच हुन्दे हन उन असी निशाष्टे दा प्रिखन करन जा रहे हाँ प्रिखन टेस्ट फॉर स्टार्च प्रिखन ले असी पोजन पदार्थ जा कच्छी समगरी दी काफी मात्रा लवांगे जितना की असी लिया है चावल, शुगर क्यूब्स, बेकिंग सोड़ा अते आलू, नाल में लिया है आयोडीन दा कोल आयोडीन दे कोल दियां दो जा तिन बूंदा असी तानू वाच ग्लास विच पाके दिखा रहे हां हुन असी आयोडीन दे कोल दियां बूंदा सारे ही पोजन पदार था ते पामांगे चावल, अलू और तुसी देख्या की चावल अते अलू ना थोड़ा जा आयोडीन दे रांग दा फरक आया है शूगर क्यूब्स दे असी आयोडीन पा रहे हां अते बेकिंग सोड़े थे पोजन पदार्थ दे रांग विच होन वाले परिवर्तन नू त्यान नाल देखो तो आनू लग रहा है कि अलू अते चावला विच आयोडीन दा रंग फरक है ज़द की शूगर क्यूब्स जिन्हों अपा कहने हैं खंड अते बेकिंग सोड़ा विच आयोडीन दा रंग ओही है होन असी कंपेर करांगे आ देखो पिल्कुल आयोडीन दा रंग ओही है बेकिंग सोड़ा थे जद की आलू अते चावल विच इस दा रंग जेड़ा परिवर्तन होया है वो नीला जा काला होया है एथे काला होया है नीले जा काले रंग दी होद दरसांदी है कि आलू अते चावल विच निशाष्टा यानी की स्टार्च मजूद है तुसी आयोडीन दे को अलू ड्रॉपर दे नाल भी पा सकते हो अते ए बहुत इजी किरिया दे नाल तुसी विखोगे कि पोजन पदार्थ विच जेड़ा आयोडीन है वो मजूद है जेड़ा पोजन पदार्थ है उस विच स्टार्च मजूद है स्टार्च रियक्ट विद आयोडीन टू फॉर्म ब्लू ब्लैक कमपाउट इस तरह असी जान्या कि साथे पोजन पदार्थ विच निशाष्टा मजूद है अगला प्रीखन नाल दे नाल सानू कॉस्टिक सोड़ा दी लोड पएगी प्रोटीन लई प्रीखन प्रोटीन दे प्रीखन लई असी किसे खोर पोजन पदार्थ दी उचित मात्रा लवांगे जिस पदार्थ दा प्रीखन करना है जे ओ ठोस है ता पहले उस दा लेप जा चूरन बनान दी इस पोजन पदार्थ दी उचित मात्रा लवांगे जा मसल के एक साफ परखनली विच पाओ तुसी मेरे हाथ विच परखनली देख रहे हो अते 10 बूंदा पानी दिया चंगी तरह पाके हिलाओ इस परखनली दे विच मैं प्रोटीन दा सैंपल लेया यानि ओ पोजन पदार जिस विच मैं प्रोटीन दा टेस्ट करना है इन्हों मैं पानी दिया दस बूंदा पाके चंगी तरह हिलाया तांकि जेडा प्रोटीन दा रिजल्ट है वो पोजिटिव आवे जे इस पदार्थ विच प्रोटीन है इसलए असी दो रियेजंट्स दी मदद लवांगे पहला दे नाल रियेजेंट्स जेडा मैं तहाँ दिका रही है वो है कॉस्टिक सोडे दा कोल ठीक है? यह कॉस्टिक सोडे दा कोल अगला रिएजेंट जिस दी मदद लवांगे ओ है copper sulfate यह मैं copper sulfate दी bottle फड़ी है ठीक है और copper sulfate दी असी मदद लेके इस दी इस प्रिक्खनों पूरा करांगे सब तो पहले मैं caustic soda दी dropper दी मदद दे नाल इक pipette जै एक dropper इस विच पाया इस विच यानि अपने sample विच और इस तो बाद मैं चंगी तरह इस नूँ हलाया चंगी तरह इस नूँ हलावांगे फिर तांकी साथा जेड़ा caustic soda दा solution है वो इस विच पैल जाए ठीक है चंगी तरह mix हो जाएगा caustic soda दा solution और यह दिखो agitate और mix the solution agitate ता मतलब है चंगी तरह हिलाना और दिखो protein दे विच caustic soda एड हो गया होना अपा copper sulfate दिया तिन चार बुंदा दी मदद लवांगे आँ दिखो मैं copper sulfate दिया तिन चार बुंदा इस विच पाईगा तिन चार बुंदा पान दे नाल यह होएगा कि अपा चंगी तरह mix करांगे जे तुसी चंगी तरह solution नूँ mix नहीं कर रहे ता maybe तो अड़ा result positive नहीं आएगा ता नूँ कुछ changes लग रहे है जे इस पतार्थ विच प्रोटीन है ता देखो mixture दा रंग change होना शुरू हो गया है mix बैंगनी कलर दा नजर आना शुरू हो गया है जे तुसी इस नूँ परक्नली नूँ थोड़ी देर प्यार रहें दो तो ये परक्नली विचला पदार्थ पूरी तरह बैंगनी रंग दा हो गया बैंगनी रंग दे पोजन पदार्थ विच होन करके प्रोटीन दी होन दनू दरसोंदा है इस तरह असी प्रोटीन दा प्रिखन कर सकते हां अगला प्रिखन जेड़ा असी करन जा रहे हैं वो टेस्ट पॉर फैट्स है यानि चर्बी लई प्रिखन इस प्रिखन नूँ होंत्यान नाल देखो चर्बी लई प्रिखन पोजन पदार्थ दी उचित मात्रा लवो अते इस नूँ एक कागज दे टुकडे विच इयर बढ़ दे नाल लगा लो आ देखो मैं तेल नूँ बीकर विच पान जा रही हैं अते मैं इयर बढ़ दे नाल तेल दे एक निशान फिल्टर पेपर उत्ते लगा लिया है हुन कागज नूँ सिद्धा करके त्यान नाल विखो की इस दे तेल दे थब्बे हन कागज नूँ प्रकाश दे समने लेके जावो की तो आनू इस दे थब्बे विचो पार हो के अण वाला प्रकाश विखाई दिन्दा है जिद्धा की देखो तेल विच तेल करके सानू जड़ा कागज दे प्रकाश पैर रहा है ओ आर पार दिखाई दे रहा है कागस ते तेल दा थब्बा पोजन विच चर्बी दी होंद दर्सोंदा है पर कई वरी पोजन पदार्था विच पाणी दी मात्रा वी हो सगदी है इना हलाता विच इना पदार्था नू कागस उत्ते होली होली रगडो अते कुछ समय बाद कागस नू सुका लवो ताकि पोजन पदार्थ विच चो कुछ पाणी आया होवे ता ओ सुक जावे इस तो बाद जे कागस ते तेल दा कोई निशान ना रहे ता पता चलदा है कि पोजन पदार्थ विच चर्बी जा फैट्स मौजूद नहीं है इससे प्रीखन नू असी कुछ होड चीजा नालवी करांगे मैं लेने ब्रेड नट्स ते कोई भी पाणी दा पता इना नू आपा अच्छी तरह पीस लिया है यह देखो असी इना नू पीस रहे हां नट्स आ पानी और इना तिना नू असी फिल्टर डिस्टिल्ड वाटर पा दिता है ताकि इना दा जिड़ा है कोल है वो लीकविड हो जाए तरल हो जाए हुन मैं तिन्ना जो कड के फिल्टर पे पड़ते तिन्ना दा दा निशान लगा रही है नट्स दा भी असी निशान ला रहे हैं पहले असी ब्रेड दा लाया फिर हुन आवले लीकविड दा तिन्ना नू असी प्रकाश अगे टंग दिता है देखो त्यानना और अपने प्रीखन दा रिजल्ट नोट करो ये प्रीखन ये दरसान दा है कि सिर्फ ते सिर्फ नट्स दे विच चर्बी मजूद है और ये प्रीखन ये दरसान दा है कि कागश दे तेल दे निशान पहले अते तीजे पडार्थ करके नहीं है और दूज्ये पदार्थ यानी नट्स विच नट्स करके तेल दे निशान रह गए हैं अते ओ प्रकाश नू जड़ा है दे सामने लेके गए हैं ते ओसा नू थबबा आर पार नजन आ रहा है इस तो ए पता लगदा है की पोजन पदार्थ विच चर्बी मौजूद है इस तरह असी टेस्ट पॉर फैट्स कीता बिटा होन असी जानांगे की वाट डू वेरियस नूट्रियंट्स डू फॉर अवर बॉड़ी यानी पोशक तत साड़े शरीर लई की करते हन मैं एथे सब तो पहले गल करांगी कार्भो हाइड्रेट्स अते चर्बी दी बिटा कार्भो हाइड्रेट्स सते चर्बी नूँ आपा इनर्जी गिविंग फूर्द्स कहने हा यानी ऊर्जा परदान कर्ण वाले जेडे हैगे है एस अधे पोशक ततने बेटा थल्ले में पिच्चर्स लहिया है वक्रियां वक्रियां जेडे तो अनूं कार्बोहाइडरेट सते फैट्स दे सोर्सिस दखारियां हन स्रोत कार्बोहाइडरेट से स्रोत तुसी नोट कर सकते हुआ चावल, बाजरा, कनक, चकरगंदी, आलू, गन्ना, पपीता, तरबूज, आंब अते मक्की इससे तरह तुसी चरबी वाले स्रोत सबतो उपर में लए हन पोधा स्रोत अते थल्ले में लए हन जन्तू स्रोत जेडे सादे पोधा स्रोत हन ओ हन मूफली, गिरी, पिल अते जन्तू स्रोत हन मच्ची, मास और सादे अंडे जेडे कार्बोहाइडरेट सादे फैट्स हन उँ सादे श्रीर मूँ उर्जा बहुत देंदे हन असल विच कार्बोहाइडरेट्स दी तुलना विच चर्बी दी बराबर मात्रा सानू वद उर्जा देंदी है उन में गल करांगी प्रोटीन्स दी प्रोटीन्स नू असी बोडी बिल्डिंग फूड्स या श्रीर वदाउन वाला पोजन केंदे हां इस दे स्रोत हन छोले मूंड दी दाल, दालमा, राजमा, सोयाबीन, मतर अते इस दे जीब स्रोत हन मीट, मच्छी, पनीर अते अंडे यानी प्रोटीन्स नू असी केंदे हां श्रीर वदाउन वाला पोजन होन मैं गाल करांगी विटामिन्स दी, विटामिन्स कई तरह दे हुन दे हन विटामिन A, विटामिन B कंपलेक्स, विटामिन C, विटामिन D, विटामिन E अते विटामिन K विटामिन D दे स्रोत हम असे अनु दिखरे हन क्यों मच्छी दा तेल अते गजरा, विटामिन D दे स्रोत हन, जिगर, मक्खन, आंडा, मच्छी विटामिन C दे स्रोत हन, संत्रा, टमातर, साडे को अम्रूद, ठीके न, निंबू, आमला ते विटामिन B दे सरोथ हन साड़े को जिगर आत विटामिन E सा अधियां अखानू healthy रखदा है अधे अखा दे चमडियों तंदुरुस्त रखदा है विटामिन C सा अधि मदद करदा है शरीर दियां बहुत सारियां रोगां तो लड़न दी अते विटामिन D जिड़ा है ओ सा D हड़ियां अते दंदा लई केल्शियम दी वर्तो करन विच वी मदद करदा है विटामिन जिड़े हुन दे हन ओ जिड़े सा अधिय शरीर नू बहुत थोड़ी-थोड़ी मात्रा विच उना दी लोड हुन दी है अगे मैं गाल करांगी खनीच लून दी जिनानों आपा मिनरल्स कहनने हां बिटा खनीच लून जेड़ी हुन दी है ओ साड़े शरीर दे सही विकास अते चंगी सेहत लई जरूरी हुन दे हन अते गाल करांगी खने चलून केल्शियम, फॉसफोरस, आयरन अते आयोडीन वरगे पदार्था नू क्या जन्दा है तुसी एना दे पिच्चर विच वखरे वखरे स्रोत देख रहे हो अगे मैं गाल करन जा रहे हां, डाइटरी फाइबर्स जिना नू आपा पोशक रवेशे केंदे हां इना दे जड़े सोर्सिस हन, ओ हन, हन, होल ग्रेंस, पल्सिस, पटाटोस, फ्रेश फ्रूट्स, अते वेजी टेबल्स बिटा, एडाइटरी फाइबर्स जिड़े हन, ए साधी हेल्प कर दे हन, कादे वस्ते हेल्प कर दे हन, अवर बोडी टू गेट रिड़ ओफ अंडाइजस्टेड फूड यानि की जिड़े रफेज है, ओ साधी बोडी दी मदद कर दे हन, क्योंकि ओ साधी पोजन विच्च अन पचे पोजन वाहर कर दे हन, ठीक है बिटा, ए पोशक ए ए होजे पोशक हन, तत हन मोटे हाहार साधे शरीर नो कोई पोशक तत परदान नहीं कर दे, फिर भी ए साधे पोजन दा एक बहुत जरूरी हिस्सा है, अगे मैं गल करांगी पानी दी, बिटा पानी शरीर लही बहुत जरूरी है, पानी क्यों जरूरी है, क्योंकि ए हेल्प करदा ऐसा डी बॉडी दी, to observe nutrients पोशक ततनू सोखन विच, नाल नाल इसा डी हेल्प करदा है, कि कुछ वद्दू पतार जेडे साधे शरीर विच हन दे हन, ओ स्वेट यानी पसीने दे रूप विच बाहार न जरूरी कल जान दे हन, अते साधे शरीर विच गंदगी नहीं रहन दी, अगे पानी उचेडा होया, ओ हेल्प करदा है, कि तो मिलना है तो अन्नों, जेडे भी लीकवर्ड्स तुसी पीन दे हो, जा फिर कुछ माउंट अफ पानी तुसी पीन दे हो, पिटा तुसी कदी दे है, अगे मैं ता डिन अलगाल करना चैमिया संतुलित अहार की, बैलन्स डाइट, अ डाइट कंसेस्टिंग ओफ वराइटी ओफ डिफरेंट टाइट्स ओफ फूड्स और प्रुड्स और प्रुडिंग एडिकेट अमाउंट्स ओफ नूट्रियंट्स नसेसरी पूर फूड बिटा यानी की संतुलित अहार साड़े चंगे वादे अते चंगी सेहत बनाए रखली बहुत ज़रूरी है, कोई भी पोशकतात नों तुसी जादा जा काट नहीं ला सकते और जेडा पोजन सारे पोशकतत पंटेन करदा है, उन्हों आपा संतुलित पोजन केंदे हां, बाडे पोजन चे फ्रूंट्स भी होने चाहिए है, वेजी टेबल्स भी होने चाहिए है, राइस अते चपाती भी होने चाहिए है, पल्स ते बीन्स भी होने चाहिए है, डेरी पोजन भी होने चाहिए है, अते वाटर भी होना चाहिए है, ठीक है बिटा, पर इतले मैं गल ता डिना करना चाहां ही How to cook food यानि कि असी पोजन किद्धा पड़ा ये तांकि उदा जड़ा संतुलित तत्य खतम ना होन बेटा, food should be cooked properly so that its nutrients are not lost एदा खाना बनाओ कि उदे जड़े nutrients है और लोस ना करन washing ना करो बार बार सबजियां ते पला ना तो vitamin C जड़ा होनता है वो easily destroy हो जानता है cooking नाल इसलिए vitamin C नो अलग लओ नाल दे नाल तुसी ज़्यादा चावल वगेरा खाओगे ते ये obesity यानि मुटा पे नू ता डेशरीर विच बदा आ देगा ठीक है बिटा इसलिए food नो properly cook करो अगे मैं गाल करांगी deficiency diseases दी जिनानों अपा throaty wrong केंदे हां जदो कोई व्यक्ती एक जब एक तो बात पोशक तत जादा देर नहीं लेंगा ता उसनों throaty wrong हो जान दे हन यानि deficiency diseases हो जान दे हन deficiency diseases of one or more nutrients can cause diseases or disorders in our body जिद्दा की diseases that occur due to lack of nutrients over a long period जदो तुसी काफी देर तक कई पोशक हतत नहीं लेंदे तो तो अड़े शरीर नू throaty rog हो जान देने जिद्दा की तुसी काफी देर carbohydrates, fats जा protein दी मात्रा नहीं लेंगे ता तुसी mal nutrition दा शिकार हो जाओगे यानि ता दे शरीर दा वाद दा रुक जाएगा ता दे शरीर नू उर्जा नहीं मिलेगी ठीक है बिटा जे तुसी mineral vitamins काफी देर नहीं लओगे तो ता नू RNA deficiency ना anemia हो जाएगा vitamin A दी deficiency ना night blindness हो जाएगी vitamin D atis calcium दी deficiency ना तानू rictus वरगे रोग भी हो सगदे हन vitamin C दी deficiency ना तानू skarवी रोग हो सगदा है सो बिटा इस पार्ट विच असी बहुत कुछ जान्या असी जान्या तुरूटी रोग की हुंदेहन असी जान्या असी पोजनु किद्दा बनाना है balance diet बारे जान्या यानि संतुलित अहार बारे फिर असी हरेक पोशक तत दे स्रोत जाने उनना दे साड़े बॉडी ले यूजल जाने टेस्ट किता असी फैट्स दा प्रोटीन्स दा अते स्टार्च दा ना दे नाल असी जड़े है nutrients पोशक तत दा बारे जान्या असी जान्या कि सानू पोशक तत कित्थों मिल दे हन या पोशक तत केड़े फूड विच हुन्दे हन जाकी एको ही फूड ज सारे ही हुन्दे हन जा अलग-अलग हुन्दे हन सो इस तरह इस पार्ट विच असी साड़े पोजननी जान्या अते मुख पोशक तत जिमें की कार्बो हाइडरेट्स प्रोटीन चर्बी विटामिन अते खने जलूना बारे ज्यान प्राप्त किता असी जान्या की कार्बो हाइडरेट्स ते चर्बी साड़े शरीर मुख की दिन्दे हन उजा प्रोटीन साड़े शरीर मुख की दिन्दा है वाददा अते साम संभाल इससे तरह जड़ा विटामिन है ओसा डे शरीर मुख की दिन्दा है ओसा डे शरीर मुख गां तो लड़न प्रती जड़ी है ओ शक्ती प्रदान करता है संतुलित पोजन जरूर खाओ विटा तो इस तरह अज असी पोजन दे तत पाठ नू पूरी तरह पड़िया उमीद कर दियां कि ए पाठ तानू बहुत चंगी तरह समझ आ गया होगेगा